मित्रों, मिठाई बांटने के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि दो हज़ार चौबीस का पहला चंद्र ग्रहण पच्चीस मार्च को होने लगने वाला है। इस दिन सोमवार को बारह राशियों में से छह राशियां के लोग होंगे करोड़पति मालामाल। यह साल दो हज़ार चौबीस के पहले चंद्र ग्रहण के प्रभाव से बारह राशियों में से छह राशि वालों की किस्मत चमकेगी। ये भाग्यशाली राशियां पच्चीस मार्च को होने वाले साल के शुरुआती दिन में करोड़पति बनेंगी। यह छह राशि वाले अब धन से मालामाल होने वाले हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको उन्हीं छह भाग्यशाली राशियों के बारे में संपूर्ण और सटीक जानकारी देने वाले हैं। साथ ही साथ पच्चीस मार्च को लगने वाला साल दो हज़ार चौबीस का पहला चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा या नहीं, इसका सूतक काल मान्य होगा या नहीं, सूतक काल का सही समय, सूतक काल किस समय से किस समय तक रहेगा, साथ ही साथ चंद्र ग्रहण किस समय से किस समय तक लगेगा, साथ ही साथ गर्भवती महिलाओं से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण और विशेष जानकारी देंगे। साथ ही साथ ग्रहण काल के दौरान क्या खाना चाहिए, क्या नहीं, कौन कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए और कौन कौन से उपाय आपको करने चाहिए। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको साल दो हज़ार चौबीस की पहले चंद्र ग्रहण यानी कि पच्चीस मार्च दिन सोमवार को लगने वाले ग्रहण के बारे में संपूर्ण और सटीक जानकारी देने वाले हैं। इसलिए आप लोग अपने फायदे के लिए इस वीडियो को शुरू से अंत तक बिना कट किए, बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखें। ये महत्वपूर्ण लाभकारी वीडियो आपके लिए बहुत जरूरी है। दोस्तों, वीडियो आगे शुरू करें उससे पहले माता लक्ष्मी जी के सच्चे भक्त वीडियो को एक लाइक अवश्य कर दें और कमेंट बॉक्स में जय माता लक्ष्मी अवश्य लिख दें, जिससे कि माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आपको सीधे प्राप्त हो सके और माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से चंद्र ग्रहण का कोई भी अशुभ प्रभाव आपके और आपके परिवार के ऊपर ना पड़े। दोस्तों, आपको बता दें, हिंदू पंचांग के अनुसार चंद्र ग्रहण फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि यानी पच्चीस मार्च दो हज़ार चौबीस को सोमवार को लगेगा। यह चंद्र ग्रहण सुबह दस बजकर दो मिनट से शुरू होगा और दोपहर तीन बजकर दो मिनट तक रहेगा। पच्चीस मार्च के दिन होली पर पहला चंद्र ग्रहण लगेगा। पंचांग के अनुसार यह चंद्र ग्रहण चार घंटे छत्तीस मिनट छप्पन मिनट सेकंड तक रहेगा। दोस्तों, आपको बता दें कि यह बहुत ही प्रभावशाली चंद्र ग्रहण रहेगा और बता दें कि सभी बारह राशियों पर इस चंद्र चंद्र ग्रहण का प्रभाव पड़ेगा। सभी बारह राशियों पर अलग अलग प्रभाव डालेगा यह चंद्र ग्रहण। आपको बता दें कि ग्रहण काल के समय भगवान के मंत्रों का जाप करें, भगवान शिव जी के मंत्रों का जाप करें, मन ही मन भगवान श्री हरि विष्णु जी के मंत्रों का जाप करें, आपको लाभ मिलेगा और चंद्र ग्रहण का कोई भी अशुभ प्रभाव आपके ऊपर नहीं पड़ेगा। साथ ही साथ ग्रहण काल के दौरान गर्भवती महिलाओं को क्या क्या सावधानी बरतनी चाहिए, आइए बता देते हैं। गर्भवती महिलाएं चंद्र ग्रहण के दौरान क्या करें। गर्भवती महिलाओं को ग्रहण काल के दौरान घर के अंदर रहना चाहिए। गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के दौरान जागते रहना चाहिए और पूजा पाठ या मंत्रों का जाप करते रहना चाहिए। ग्रहण समाप्त होने के बाद चंद्र ग्रहण के दुष्प्रभाव से बचने के लिए उन्हें स्नान अवश्य करना चाहिए। घर के अंदर की किरणों से बचने के लिए खिड़कियों को मोटे पर्दे से ढकना सुनिश्चित करें और साथ ही साथ गर्भवती महिलाएं ग्रहण काल के दौरान क्या ना करें। गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के दौरान भोजन नहीं करना चाहिए क्योंकि यह वर्जित माना जाता है। हालांकि भोजन करने से पहले वह एक काम यह कर सकती हैं कि जो भी आप भोजन करें उसमें एक तुलसी का पत्ता डालें। ध्यान दें, तुलसी का पत्ता आपको चंद्र ग्रहण से पहले ही तोड़कर रख लेना है। जो भी खाना बनाएं उसमें आपको तुलसी का पत्ता डाल देना है, फिर आप भोजन ग्रहण करें। ऐसा करने से चंद्र ग्रहण का कोई भी अशुभ प्रभाव आपके ऊपर और आपके शिशु के ऊपर नहीं पड़ेगा। हालांकि गर्भवती महिलाओं को अपने बच्चे के स्वास्थ्य को लेकर ग्रहण काल के दौरान भोजन जरूर करना चाहिए। आपको अपने खाने वाले भोजन में तुलसी का पत्ता डाल लेना है और ग्रहण काल के दौरान आप भगवान शिवजी के मंत्रों का जाप करें। निरंतर महामृत्युंजय मंत्र का जाप करते रहे। भगवान श्री हरि विष्णु जी के मंत्रों का जाप भी करते रहे। इससे आपके और आपके शिशु के ऊपर चंद्र ग्रहण का कोई भी अशुभ प्रभाव नहीं पड़ेगा। साथ ही साथ आपको तेज धार वाली वस्तुएं जैसे कि कैंची, चाकू, पिन आदि के उपयोग से बचना चाहिए। इससे जम दोष हो सकता है और आपके शिशु पर इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। ध्यान रखें कि ग्रहण काल के दौरान कोई भी धारदार वस्तुएं, कोई भी नुकीली चीजें आप ना छुए, इससे बचे चलिए। दोस्तों, अब बात करते हैं उन छह खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में जो कि चंद्र ग्रहण के प्रभाव से करोड़पति बनने वाली है। यह छह राशि वाले धन से मालामाल होने वाले हैं। तो दोस्तों, इन छह खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में से जो पहली राशि आती है वह राशि है मेष राशि। चंद्र ग्रहण का प्रभाव मेष राशि वालों पर बहुत अधिक शुभ रहने वाला है। दोस्तों, ग्रहण के शुभ प्रभाव के कारण मेष राशि वालों की आर्थिक स्थिति अच्छी होगी। साथ ही साथ इन्हें कार्य क्षेत्र में तरक्की मिलने की संभावना है। नौकरी के साथ जो लोग व्यवसाय में रुचि रखते हैं उनके लिए भी चंद्र ग्रहण शुभ रहेगा। यदि आप किसी नए कार्य को शुरू करने पर विचार कर रहे हैं तो समय आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। साथ ही साथ यदि आपका कोई कर्ज चल रहा है उस कर्ज से आपको छुटकारा मिलने वाला है। साथ ही साथ आपको मनचाही नौकरी भी मिलने वाली है। साथ ही साथ साथ नौकरी में प्रमोशन के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी योग्य बन रहे हैं। घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। यह चंद्र ग्रहण आपके लिए अत्यंत लाभकारी साबित होगा। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वह है तुला राशि। तुला राशि वालों को बता दें कि यह चंद्र ग्रहण आपके लिए अत्यंत शुभ रहने वाला है। इस दौरान आपके पास नौकरी के नए अवसर आ सकते हैं। इस दौरान धन की वृद्धि की भी संभावना है। तुला राशि वालों, इस ग्रहण के दौरान आपकी आर्थिक स्थिति और मजबूत होगी। चंद्र ग्रहण के दौरान आपके जो भी रुके हुए काम थे वे अब पूरे होंगे। आपको चारों तरफ से अब लाभ ही लाभ मिलने वाला है। आपको किसी बड़े कार्य में सफलता मिलने से अपार धन की प्राप्ति नजर आ रही है। साथ ही साथ आपके घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। साथ ही साथ आपको बता दें, जो भी आपके रुके हुए कार्य थे वे अब आपको समय पर पूरे होते हुए नजर आने वाले हैं। साथ ही साथ जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उनको अब मनचाही नौकरी मिलने वाली है। साथ ही साथ जो लोग विदेश में जाकर पढ़ाई या फिर नौकरी करने का सपना देख रहे हैं तो वह सपना भी इनका अब जल्द पूरा हो सकता है। जी हां दोस्तों, साथ ही साथ आप नया वाहन या फिर नया मकान खरीद सकते हैं। इसके शुभ सहयोग आपके लिए बनते नजर आ रहे हैं। तुला राशि वालों, कहना गलत नहीं होगा, यह चंद्र ग्रहण आपके लिए अत्यंत लाभकारी साबित होने वाला है। चारों तरफ से आपको खुशियां ही खुशियां मिलने वाली हैं। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वह राशि है कुंभ राशि। दोस्तों, कुंभ राशि वालों को बता दें कि इस चंद्र ग्रहण के प्रभाव से आपके लिए शुभ देखने को मिलने वाला है। कुंभ राशि वालों को बता दें कि आपको कार्य क्षेत्र में न सिर्फ आर्थिक तरक्की मिलेगी बल्कि पदोन्नति होने की भी संभावना है। इस दौरान कुंभ राशि वालों के पास आय के नए नए स्रोत बनने के साथ निवेश पर भी आप ध्यान केंद्रित करें, क्योंकि यह समय आपके लिए अत्यंत लाभकारी साबित होने वाला है। जिसमें भी आप निवेश करेंगे उसमें आपको अपार वृद्धि होगी, लाभ होगा। साथ ही साथ आप ग्रहण काल के दौरान कार्य संबंधी मामलों को लेकर यात्रा पर भी जा सकते हैं, जो कि यात्रा आपके लिए आर्थिक दृष्टिकोण से लाभ देने वाली रहेगी। जो लोग नौकरी करते हैं उनको नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी योग्य हैं। साथ ही साथ आपके घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। आपको चारों तरफ से खुशियां ही खुशियां मिलने वाली हैं। जो भी रुके कार्य थे अब आपके समय पर पूरे होने वाले हैं। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होने की संभावना रहेगी। इस दौरान आपके कई काम बनेंगे। यात्रा से आपको लाभ होने के आसार हैं। बिजनेस वाले लोगों के लिए यह चंद्र ग्रहण बहुत ही शुभ फलदायी साबित होगा। कार्यस्थल और समाज में आपका यश बढ़ेगा। कहना गलत नहीं होगा कुंभ राशि वालों, चंद्र ग्रह ग्रहण आपके लिए अत्यंत लाभप्रद रहने वाला है। इस चंद्र ग्रहण के प्रभाव से आपको चारों तरफ से अब खुशियां ही खुशियां मिलने वाली हैं। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वह है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों को बता दें कि यह चंद्र ग्रहण आपके लिए अत्यंत शुभ फलदायी साबित होगा। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। साथ ही साथ सरकारी नौकरी में कार्यरत लोगों के लिए यह ग्रहण शुभ और फलदायी साबित होगा। विदेश में नौकरी प्राप्त करने के लिए नौकरी प्राप्त होगी और उन्नति में भी लाभ होंगे। ग्रहण काल के दौरान जितना हो सके आप भगवान शिव जी के मंत्रों का जाप करें, इससे आपको शुभ परिणामों की प्राप्ति होगी। व्यवसाय के विस्तार के लिए कुछ नीतियां बनाने और उन्हें सही ढंग से लागू करने में भी आप सफलता प्राप्त करेंगे। लाभ होने की संभावना है। नौकरी में कहीं अच्छे अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं। साझेदारी के काम में मुनाफा मिलने की उम्मीद है। इस अवधि में आप आप अपने काम को लेकर कार्यस्थल पर एक अलग पहचान बनाने में सफल हो सकते हैं। इस दौरान आप अपने लक्ष्यों पर कड़ी मेहनत करते हुए भी नजर आएंगे। वृश्चिक राशि वालों, आपके घर परिवार में इस दौरान खुशियों का माहौल होगा। चारों तरफ से आपको आर्थिक लाभ प्राप्त होने के संकेत नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ आपके प्रेम संबंध मजबूत होंगे। कहना गलत नहीं होगा। वृश्चिक राशि वालों, यह चंद्र ग्रहण आपके लिए अत्यंत लाभकारी साबित होगा। दोस्तों, इस लिस्ट में जो आखिरी राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि वालों को बता दें कि यह चंद्र ग्रहण आपके लिए बहुत ही लाभप्रद साबित होने वाला है। आपके लिए आर्थिक स्थिति बहुत ही अच्छी होने वाली है। साथ ही साथ आपको इस ग्रहण काल के दौरान कुछ सावधानियां भी रखनी होगी, जैसे कि आप किसी पर भी आंख बंद कर विश्वास ना करें, अन्यथा आपके साथ धोखा हो सकता है। लेकिन आपको यह बता दें, यह चंद्र ग्रहण आर्थिक दृष्टिकोण से आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। इस चंद्र ग्रहण के प्रभाव से आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आने की संभावना है। आपके कई अधूरे काम बनेंगे। इस दौरान किए गए सारे काम आपके लिए सफल होंगे। इसी दौरान की गई सभी यात्राएं आपके लिए लाभप्रद रहेंगी। व्यापार से जुड़े लोगों के लिए यह ग्रहण बहुत ही शुभ रहने वाला है। प्रॉपर्टी में निवेश करने के लिए समय अच्छा रहेगा और ऐसा करना इस दौरान आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा। साथ ही साथ आपके घर परिवार में खुशियों का वातावरण रहेगा। आपके प्रेम संबंध मजबूत होंगे। संतान पक्ष से कोई शुभ समाचार आपको प्राप्त हो सकता है। कहना गलत नहीं होगा। कन्या राशि वालों, यह चंद्र ग्रहण आपके लिए चारों तरफ से खुशियों की सौगात लेकर आने वाला है। दोस्तों, दद वास्तु पुराण चैनल के माध्यम से इसलिए वह राह है वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों को बता दें कि यह चंद्र ग्रहण आपके लिए खुशियों की सौगात लेकर आया है। इस ग्रहण से आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होने की संभावना है। साथ ही साथ आपके जो भी रुके हुए अधूरे काम हैं वे अब समय पर पूरे बनेंगे। इस दौरान यह सारे काम आपके लिए सफल साबित होंगे। इस दौरान की गई सभी यात्राएं आपकी आर्थिक लाभ देने वाली हैं। व्यापार से जुड़े जातकों के लिए यह चंद्र ग्रहण बहुत ही शुभ रहेगा। साथ ही साथ यदि आप किसी प्रॉपर्टी में निवेश करते हैं तो समय आपके लिए अच्छा है। ऐसा करना इस दौरान आपके लिए लाभकारी सिद्ध हो सकता है। साथ ही साथ विद्यार्थियों के लिए समय अच्छा है। परीक्षाओं में आपको सफलता प्राप्त होगी। साथ ही साथ आपको बता दें, नौकरी में अच्छे अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं।